हरे मूंग दाल की इतनी Tasty नाश्ता आज के पहले ना आपने खाया होगा और ना ही किसी ने रेसिपी बताया होगा। बहुत ही Tasty बनेगा, साथ में Healthy भी बनेगा, क्योंकि हरे मूंग दाल में ना प्रोटीन और फाइबर भर भर के होते हैं। तो सबसे पहले तो मूंग दाल को हम दो तीन पानी से धो लेंगे रगड़ रगड़ के, क्योंकि ऊपर से कुछ भी यदि पॉलिश वगैरह होगा ना तो वो निकल जाएगा। और इसे ढक कर रख देंगे। दो घंटे बाद हम देखेंगे कि हमारा दाल अच्छे से फूल चुका है और ऊपर जो छिलका है ना वो आ चुका है, तो पानी के साथ बहा देंगे। और अब हम इसमें जार में डालेंगे क्योंकि हमें पीसना है, और साथ में कुछ चीज़ें भी ऐड करेंगे, जैसे कि दो चार पाँच लहसुन की कलियाँ डालेंगे और दो तीन हरी मिर्च डालेंगे। हरी मिर्च ज़्यादा और कम कर सकते हैं, लेकिन हम दो तीन ही डालेंगे, बाद में और भी ऐड करेंगे। और इसमें ना हम अदरक भी डाले हैं, जो आपको दिखा नहीं होगा, छोटे-छोटे बारीक करके अदरक हमने डाल दिया था। इसे पेस्ट तो बनाएंगे लेकिन दरदरा बनाएंगे, इसे फाइन पेस्ट नहीं बनाना है, इस बात का ध्यान रखेंगे। तो Tasty बनाना है तो दरदरा पीसेंगे और इसमें डालेंगे हरी मिर्च की स्लाइस ढेर सारे। इसके जगह पे यदि आप अपने टेस्ट के अनुसार लाल मिर्च डालना चाहते तो डाल सकते हैं। हल्दी पाउडर डालेंगे और प्याज स्लाइस करके डालेंगे, थोड़ी सी अजवाइन डाल देंगे, सेंधा नमक डालेंगे। और लाल मिर्च मैं स्किप कर रही हूँ क्योंकि हरी मिर्च ज़्यादा बेस्ट रहेगा। और इसे बढ़िया से मिला देंगे। थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर भी ऐड करेंगे, कूट कर डालेंगे तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। कढ़ाई तो पहले ही गर्म हो चुका था, अब हम तेल डालकर गर्म कर लेंगे। तो रिफाइंड तेल में मैं बना रही हूँ, इसके जगह हम सरसों तेल में भी बनाएंगे तो Tasty बनेगा। और इसमें हम छोटा-छोटा इस तरह से बरिया जैसे डाल देंगे, जैसे पकौड़े डालते हैं उसी तरह से। और एक बार में छः से सात पीस हम डाल रहे हैं और इसे मीडियम फ्लेम पर हम शुरुआत में तलेंगे, जिस जिससे कि अच्छे से कुक होगा अंदर तक। और अभी आप देख सकते हैं ये फूल भी रहा है, बहुत ही बढ़िया स्पॉन्जी बनने वाला है ये, सॉफ्ट सॉफ्ट। तो ऊपर से तो क्रिस्प क्रंची बनता है और अंदर से सॉफ्ट बनता है। और इसमें जो हमने प्याज डालने हैं ना, प्याज और हरी मिर्च, उसका फ्लेवर तो और भी मस्त आने वाला है। तो ट्राई ज़रूर करें दोस्तों। और इसे हम लास्ट टाइम में ना हाई फ्लेम कर देंगे, जिससे कि उलट पलट करने पे क्या होगा कि एक कलर परफेक्ट कलर आएगा दोनों तरफ से। तो मैं शुरुआत में कोई भी चीज़ बनाती हूँ तो मीडियम फ्लेम कर देती हूँ, लो टू मीडियम, और बाद में हाई फ्लेम कर देती हूँ जब ये अच्छे से कुक हो जाएगा तो कलर देने के लिए। तो गोल्डन कलर होने तक अच्छे से इसको तल लेंगे। और बहुत ही ईजी, आपने देखा होगा कि बहुत ही आसानी से ये बन रहा है, बनाना बहुत ही आसान है, मिनटों में बनता है। और यदि गेस्ट आए शाम को चाय के टाइम स्पेशली बनाइए, उन्हें बहुत पसंद आएगा। घर वालों के लिए भी बनाएंगे तो घर वाले तो आपके हाथ चूमने लगेंगे, इतने Tasty बनेंगे।
बातों ही बातों में हमारा जो पकौड़ा है ना, वो लगभग लगभग हो चुका है और हमारे चैनल पे यदि आप नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह की अच्छे अच्छे रेसिपी आपको मिलते रहेंगे और कमेंट ज़रूर कीजिए। पसंद आए तो लाइक कीजिए, ना पसंद आए डिसलाइक कीजिए। और अभी हमारा जो नाश्ता है वो बन के तैयार है। अब हम इसे निकाल लेंगे और पेपर या टिश्यू पेपर पे रखेंगे, जिससे कि एक्स्ट्रा तेल वो निकल जाएगा। सेम प्रोसेस से हम बाकी सारे नाश्ता को बना लेंगे और गर्मा गर्म चाय के साथ सर्व करेंगे। इसे हम ऑफिस, स्कूल, टिफ़िन बॉक्स में भी पैक कर सकते हैं, पूरा दिन बन जाएगा। चलिए मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.